कुछ लोगों को तब नमक सत्याग्रह छोटा लगता था, उसकी अहमियत नजर नहीं आती थी। अब इस सरकार के अनेक कार्य उनको छोटे लग रहे हैं। मैं सिर्फ आपको एक उदाहरण देकर समझाता हूं। आप सोचिए साथियों, स्वच्छ भारत मिशन के तहत देश में 9 करोड़ से ज्यादा शौचालय बने, तभी तो आज लाखों लोग अनेक बीमारियों से बच रहे हैं। इन शौचालय इन शौचालयों ने महिलाओं की जिंदगी कितनी आसान की है, ये नकारात्मकता से भरे लोग समझ नहीं सकते हैं। उनके दिमाग को नकारात्मकता का ताला लग गया है। एक अनुमान है कि टॉयलेट बनने की वजह से देश में 3 लाख गरीबों के जीवन की रक्षा संभव हुई है। स्वच्छ भारत का मजाक उड़ाने वालों को, विरोध करने वालों को गरीब की जिंदगी की कोई परवाह नहीं है। साथियों, ये लोग चाहे जितना मजाक उड़ाएं, नए भारत ने इन बदलावों के लिए अपना मन बना लिया है। और स्वच्छता, पूज्य बापू कभी कह चुके थे कि आजादी और स्वच्छता में से मुझे पहला कुछ चुनना है तो मैं स्वच्छता चुनूंगा। आए दिन बापू का नाम लेकर के राजनीति करने वाले लोगों ने बापू का ये छोटा सा सपना पूरा किया होता, स्वच्छता का काम किया होता, तो भी बापू को सच्ची श्रद्धांजलि होती। जब समाज सकारात्मकता के साथ आगे बढ़ता है तो ये बड़े-बड़े संकल्प सिद्ध कर पाता है। इस वर्ष 2 अक्टूबर को जब हम बापू की 150वीं जन्म जयंती मनाने वाले हैं, तब तक संपूर्ण देश को खुले में शौच से मुक्त करना है। मुझे खुशी है कि ग्रामीण स्वच्छता का जो दायरा 2014 में हमारी सरकार बनने से पहले 2014 में करीब करीब 38% था, वो आज 98% हो गया। 38 से 98, अड़तीस थी अट्ठाणु।
इसका मतलब हुआ कि देश लक्ष्य के बहुत निकट पहुंच चुका है। एक बार जब देश के हर परिवार के पास शौचालय की सुविधा होगी तो स्वच्छता के अभियान को और गति मिलेगी। साथियों, सरकार का निरंतर प्रयास है कि बापू के जीवन और उनके बताए रास्तों से देश और दुनिया रोशनी लेती रहे।